स्क्राइब लाइकन शेर एसी बी क्लिक ते बेल आइकन फोर मों इंट्रिस्टिंग वीडियोज आपने क्रॉनिक किड्नी डिजीज पर बॉस्टन युनिवर्सिटी और इंपीरियल कॉलिज लंदन से डॉक्टरेट हासिल की वो बेनुल अक्वामी सता पर भी कई मेडिकल इदारों की एजाजी मेंबर हैं और तेहकीकी मकालात लिख चुकी हैं आप्धान इए कोरे दापना इंडिकल इंड राम्टरेश इंड विस्टन विद्धसिर कुपा हैं इंडिकलों इंडिसविज विविज श्रम में इने इंडिकलों and for hosting this important event. And I look at this important event because I think it's highlighting a very, very important cause. वमन के अचिवम्न आप हाइलाइकरेंगे, पाकिस्तानी वमन के अचिवम्न आप हाइलाइकरेंगे at a national level and international level. And I think that's what it's showing you and what it's recognizing is that our women, Pakistani women, can achieve great heights in whatever they're doing, can improve the image of Pakistan. And I think it's not just that. We need to look at it also in the light of in the light of पूरे पाकिस्तान के नजरिये से के औरत क्या कर सकती है और इस माश्रे के अंदर क्या हो रहा है उनके साथ. So, the vast majority of our women actually are not literate. And 66% of Pakistan lives in rural areas. And as I said, the vast majority of women or girls in the rural areas are not going to school. जो सकूल जर्पाओः भी हैं वो रपाओँ हो जाती हैं. Significant number of them are actually get dropped off from school. So, there's a remarkable number of potential workforce that we are losing out. And these women have the potential to reach the greatest height. जो हमारा कल्चर थोड़ा सा चेंज करें, कि लोग जो है नहीं करें तूधा है। वो जंडर बाइस जो है वो यहां पे हमारे साइटी के अंदर कम हो and I think more work needs to be done and I'd applaud the effort of Indus. Thank you very much. देकम साहबा, आप कुछ कहना चाहेंगे समाकर के? I'd just like to thank Indus Vision for inviting me again today and this is the third time I've been invited. First time to get an award, second time to give an award and now the third time. Thank you very much. and I must say that it really is a wonderful program because it highlights all the achievements that women are making today and that's very important. We have to get the women to come forward in every field and that's why I'm now especially involved in education because it's only through education that the women can come forward. Thank you. Thank you. Thank you so much. And before I announce the name of the next awardee, I request to beagam Salimah Ahmed say that she please the stage पे तश्रीफ लाइए. मसरत मस्पाच और अप्रीफ लाइण का नाम किसी तारुफ का महताच नहीं, मुलकी मारूफ ब्यूटीशन जिसनों ने अपनी सलाहियतों को उन्बत किस्प्समत जली हुई खवातीन के चेहरों को सवारने में लगाया, जो समाच की जियातियों का शिकार हूँ मुसरत मस्पा की NGO डिपलिक्स स्माइल अगेन अपने पुर्खलूस और डेडिकेटिड काम की वज़ा से कई बैनों अख्मामी अबॉर्ड हासल कर चुकी है मुसरत मस्पा मुसरत मुखे पे आप कुछ कहना जाहेंगे असलाम अलेकूम तैंक यू सो मुश पर इंवाइटिंग में और गिविग में इस अपरचुनिटी और रवादिंग में पर अजॉब विचिस नॉट इस नॉट इस माइन आप सब का है ऐसी खावतीन जिनके चेहरी के अपर तैजाब डाल दिया जाता है ये आग से जला दी जाती है वो फेसलस खावतीन है और उनके लिए कुछ करना सोचना प्यार से उनके बारे ही में हाथ पकड़ के बैठ जाना भी बहुत बड़ी बात है my award is not for me this award is for 240 girls who are waiting for their operations who are waiting के आगे बढ़के कोई उनका हाथ थामे और उनकी मदद करे thank you so much indus, thank you so much everybody else and thank you for inviting me here and I hope कि आप सब लोग जो यहां पर मौजूद हैं वो इस अच्छे जगा एक ऐसी गैधरिंग में जहां पर हम सब लोग मौजूद हैं और सारी खावतीन बहुत प्यारी लग रही हैं वो उन बच्चीयों के बारे में जरूर सोचेंगी जिनके चेहरे मस कर दिये गए I thank you all very much अनीस हारून हमाई नेक्स अवार्डी है अनीस हारून अनीस एक मायनास सोशल वर्कर हैं जिनोंने हमेशा खवातीन के मसाइल और तशद्दुत के खिलाफ सैक्रो मजामीन लिखे और अमली काम किया आप औरत फाउंडेशन की सदर हैं उनकी तस्नीफ दर्द के रिष्टे सची कहानियों पर मबनी है शुक्रिया बहुत बहुत मैं ना सिर्फ अपनी तरफ से बलके मेरी जो और्गनाइजेशन है और फाउंडेशन और मेरी जो साथी यहां मौजूद हैं जिनके बगएर मेरे लिए यह अवार्ड लेना नामुम्किन था उनकी तरफ से आप लोगों का शुक्रिया अदा करते हूं सिर्फ यह बात मैं यहां कहना चाहूंगी कि मैं समझते हूं कि यह अवार्ड मेरे उस थोड़े से काम का रिकनेशन है जो पाकिस्तान की उन खवातीन के लिए है जो हमारी तरह खुशकिस्मत नहीं है और वो खवातीन इस मुल्की अक्सरियत हैं दे आदर मिजॉरिटी एंड यह वर्क हार्ड 24 आर्ज अड़ एंड दे दे वर्क इन दे फील्स खेतों में काम करती हैं खलियानों में काम करती हैं फैक्ट्रियों में काम करती हैं कारखानों में हैं छोटी छोटे पोस्ट पे बैंकों में अपने घरों में काम करती हैं पीस रेट वरकर्स हैं फिशिंग इंडस्ट्री में काम करती हैं और मैं समझती हूँ कि वो असल पाकिस्तान की मेहनत कशखवातीन है जो हमारी मैशत की रीड की हड़ी है और आज मैं आपका ये अवार्ड उनके नाम मैं मालून करती हूँ और मेरी आप सबसे ये गुजारिश है कि आप एक तो उस खवातीन के उस सेक्शन की तरफ जरूर देखिए जो कि इस मुल्क की अक्सरियत है और आएंदा जब अपने एवार्ड आप दें तो उनको जरूर रिगनाइस कीजेगा हम ऐसी खवातीन को पॉइंट आउट कर सकते हैं जो हमारी ग्लैमर वर्ल्ड का हिस्सा नहीं है लेकिन पाकिस्तान की असल खवातीन है और मैं एक बास से कहूंगी कि स्टेरियो टाइपिंग से भी थोड़ा सा निकलना चाहिए खासतोर पर इलेक्ट्रानिक मीडिया वालों को और हम यह समझते हैं कि औरत मा है बेटी है बेहन है लेकिन औरत इनसान भी है So we want to be acknowledged as human beings आखिर में मैं सिर्फ इस शेर के साथ ये बात खतम करूंगी जो एक द्वा भी है वो ये के खुदा करे मेरी अर्ज पाक पर उत्रे वो फसल गुल जिसे अंदेश है जवाल नहो खुदा करे मेरे हर एक हमवतन के लिए हयात जुर्म नहो जिंदगी वे बाल नहो थैंक यू बहुत शुक्रिया बेगम अनिस हारू हमाई नेक्स्ट अवाडी है घुलाम सकीना एक अपकमिंग स्पोर्स कर्ल्स जिसने चोटी सी उमर में स्विमिंग चेंपियंशिप हासल की खुलाम सकीना का नाम स्विमिंग के स्पोर्स के हवाले से जाना पहचाना है और वो एक तापनाक मस्तक्बिल की मालिक है मैं रिक्वेस्ट करूंगी मिस्स वीना मसूस से कि वो प्लीज स्टेच पे आएं और गुलाम सकीना को एवार्ड दे गुलाम सकीना एक अपकमिंग स्पोर्ट्स वुमन जिसने छोटी सी उमर में चेंपियंशिप और एजज़ाद हासल किये गुलाम सकीना स्विमिंग के हवाले से पहचानी जाती है और एक ताबनाक मुस्तक्बिल की मालिक है सकीना आप कुछ कहना चाहेंगी